लास्ट वीडियो में मैंने पाल वंश के बारे में चर्चा किया था आप लोगों से, और उस पाल वंश से जुड़े हुए जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही यूजफुल है, उस पर हमने आपके साथ चर्चा करी थी। और उसमें हमने प्रीवियस ईयर्स यानी पीवाईक्यू के स्टेटमेंट्स को भी ले लिया था फैक्ट के तौर पर, और साथ ही साथ जो मल्टीपल एमसीक्यूज जो क्वेश्चंस होते हैं उनके जो ऑप्शंस होते हैं उसमें जो ऑप्शन दिए रहते हैं उसमें कई बार वहां से भी प्रश्न बन जाते हैं। तो उन जो महत्वपूर्ण ऑप्शन थे उनको भी मैं अपने वीडियोस में शामिल करते चल रहा हूं। जैसा कि आपको जानकारी है कि अर्ली Medieval History के ऊपर जो है मैं एक अपनी एक सीरीज लेकर कर रहा हूँ पूर्व मध्यकाल के ऊपर। और चूंकि अगर हम मध्यकाल से चूंकि वैसे भी प्रश्न कम आते हैं और जो अधिकतर प्रश्न बनते हैं वो पूर्व मध्यकाल से आ जाते हैं, विजयनगर साम्राज्य से आते हैं। इसी तरीके से कला, संस्कृति, सूफी मत, जैसा कि मैंने चर्चा भी पूर्व में की है, वहां से प्रश्न आ रहे हैं। मराठा साम्राज्य से जुड़े हुए प्रश्न आ रहे हैं। पूरे अगर हम मध्यकाल की बात करें तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम इन वीडियो सीरीज को लेकर के चल रहे हैं, ताकि आपको कम समय में ज्यादा से ज्यादा उस पोर्शन को आज स्टैटिक जीएस के पार्ट को as a part of the history आप कवर कर सके, जहां आपको लेस एफर्ट हो, ज्यादा क्वेश्चन मिले। और एक स्मार्ट स्टडी का यही तरीका भी होता है कि आप ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन prelims में जो है क्लियर करके आप मेंस के लिए क्वालिफाई कर जाएं, क्योंकि ये एक तरीके का आपको मालूम है कि छटनी का एग्जामिनेशन होता है, आपको मुख्य परीक्षा देनी होती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखते हुए आपको प्रिपरेशन करनी है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको शेयर करना है कि ये जो पूरा फोकस हमारा है वो कहाँ पर है, तो फोकस हमारा जो है वो RO ARO की प्रारंभिक परीक्षा के ऊपर है, और RO ARO की जो मेंस की परीक्षा होती है वो भी ऑब्जेक्टिव होती है जनरल स्टडीज की, तो उसके ऊपर है। और साथ ही साथ UPPCS का जो प्रारंभिक परीक्षा होगी 2024 की उसके ऊपर है। और दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि RO के तो फॉर्म भरे जा रहे हैं आपको मालूम है, साथ ही साथ UPPCS का फॉर्म भी दिसंबर लास्ट में या जनवरी के फर्स्ट वीक में आ जाएगा। और चूंकि UPSC ने अपने एग्जामिनेशन की डेट को टेंटेटिव बता दिया है कि ये मई में होने जा रही है, और जून के फर्स्ट वीक में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं UPPCS की prelims, और मार्च में आपको RO ARO का prelims मिल सकता है। तो इस पूरे टाइम फ्रेम को ध्यान में रखते हुए आपको प्रिपरेशन करनी है, और इसी पॉइंट ऑफ व्यू पर हम ध्यान में रखते हुए आपके साथ वीडियो भी लेकर के आ रहे हैं। धीरे धीरे वीडियोस की जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ेगी। अभी एक्चुअल में कई सारे लोग हैं जो धीरे धीरे जुड़ रहे हैं चैनल के साथ। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दें। सारा कार्यक्रम फ्री रहेगा। एक्चुअल में ये कोलैबोरेटिव स्टडी का प्लेटफॉर्म है जहां पर स्टूडेंट्स जो हैं, जो एस्पायरेंट्स हैं, वो अपनी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आप भी कमेंट के माध्यम से हमें अपने सुझाव सजेशन दे सकते हैं ताकि हम ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रिपरेशन की दिशा में आगे बढ़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग सफलता प्राप्त कर सकें, विशेष करके वो लोग जो कि कोचिंग को ऑनलाइन या ऑफलाइन उसके एक्सपेंडिचर्स को बेयर नहीं कर सकते हैं। आज का जो हमारा वीडियो है, चूंकि लास्ट वीडियो में हमने पाल वंश पर चर्चा की थी जो कि बंगाल का एक महत्वपूर्ण राजवंश है। आज हम जिस राजवंश की चर्चा करने चल रहे हैं वो राजवंश आपका सेन राजवंश है और ये सेन राजवंश जो है ये भी बंगाल से संबंधित है। और जब पाल राजवंश का पतन हो जाता है बंगाल में तो उसके बाद सेन राजवंश की स्थापना होती है और सेन राजवंश जो है अपने को क्या कहते हैं, कर्नाट क्षत्रिय कहते हैं या ब्रह्म क्षत्रिय कहते हैं। इन्होंने अपने को स्वयं कहा। और कर्नाट क्षत्रिय क्यों कहा है, हम इस पर भी चर्चा कर लेते हैं। एक्चुअल में जो सेन शासक हैं वो अपने को दक्षिणापथ के जो राजा हैं उनका वंशज मानते हैं। दक्षिणापथ का मतलब दक्षिण भारत के जो राजा थे उनका वंशज ये मानते हैं। और इसीलिए चूंकि इनका जो मूल निवास स्थान है, अगर इस वंश के लोगों को देखें तो ये अपने को कर्णाट कहते हैं, अर्थात पश्चिमी आंध्र प्रदेश या कर्नाटक का जो उत्तरी भाग है, पश्चिमी आंध्र प्रदेश या कर्नाटक का जो उत्तरी भाग है वहां के ये निवासी थे। और बाद में ये उत्तरी कर्नाटक के या पश्चिमी आंध्र के जो लोग थे वो आकर के कहाँ बस गए, बंगाल में बस गए। और चूंकि वंशज किसके थे, ये दक्षिणापथ के राजाओं के वंशज थे, इसीलिए ये अपने को कर्णाट क्षत्रिय बोलते हैं। ये चीज आपको अब स्पष्ट हो गई होगी। अगर हम इनके लेखों को देखें, सेन वंश के लेखों को, तो उससे इंस्क्रिप्शन जो है उससे ये पता लगता है कि ये चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। आपको मालूम है कि दो तरीके के क्षत्रिय होते हैं, चंद्रवंशी और सूर्यवंशी। तो ये अपना संबंध जो है चंद्रवंशी क्षत्रिय के रूप में स्पष्ट करते हैं। और इनका जो मूल पुरुष या आदि पुरुष है उसका नाम वीरसेन था। तो वीरसेन इनका आदि पुरुष था या मूल पुरुष था, लेकिन ये संस्थापक नहीं है। ये आपको ध्यान रखना है, वीरसेन जो है संस्थापक नहीं है, बल्कि सेन वंश की स्थापना किसने की थी, सामंत सेन ने की थी। तो आपको ये चीज स्पष्ट रखनी है कि इनका आदि पुरुष कौन था, वीरसेन था। लेकिन इस वंश की यानी सेन वंश की स्थापना किसने की थी, वो सामंत सेन ने की थी। सेन वंश की स्थापना किसने की थी, सामंत सेन ने की थी। और सामंत सेन कहाँ पे शासन करता था, बंगाल में करता था। तो अब आपको ये स्पष्ट हो गया होगा। अब अगर हम देखें विजय सेन, सामंत सेन के बाद अगर हम देखें जो एक महत्वपूर्ण शासक हुआ है वो विजय सेन हुआ है। और विजय सेन का जो कार्यकाल है वो दस सौ पंचानवे से ग्यारह सौ अट्ठानवे सीई कॉमन इरा या ईस्वी आप बोल सकते हैं। तो विजय सेन जो हुआ है एक महत्वपूर्ण शासक है, प्रथम महत्वपूर्ण शासक है, ये आपको ध्यान रखना है। विजय सेन जो कि सामंत सेन के द्वारा स्थापित वंश, सेन वंश का प्रथम महत्वपूर्ण शासक है। तो एक आपको ये पॉइंट स्पष्ट रखना चाहिए कि अगर मूल पुरुष के पुरुष की बात की जाए या आदि पुरुष की बात की जाए तो वो कौन था? वीर सेन था। आदि पुरुष वीर सेन था। वंश की स्थापना सेन वंश की किसने की? सामंत सेन ने की। और साम सेन वंश का जो पहला महत्वपूर्ण शासक हुआ है वो कौन है? विजय सेन है। और काल प्रश्न में जनरली नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन आप एक स्ट्रक्चर आपके माइंड में हिस्ट्री का रहे उसके लिए आप ध्यान रखें कि दस सौ पंचानवे से ग्यारह सौ अट्ठानवे यानी ग्यारहवीं शताब्दी के अंत में और बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक आप कह सकते हैं कि इसका जो है काल रहा। और एक कवि गुजरे हैं धोई, और उसने एक लेख लिखा है जिसका नाम है देवपाड़ा प्रशस्ति। धोई ने किस प्रशस्ति पत्र की रचना की है? देवपाड़ा प्रशस्ति की की है। और इस देवपाड़ा प्रशस्ति में विजय सेन की जो विजय है उनका उल्लेख किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है कवि धोई है, धोई ने एक प्रशस्ति लेख लिखा है, एक उसका अभिलेख यह मिला है जो कि देवपाड़ा प्रशस्ति के नाम से प्रसिद्ध है। और इस देवपाड़ा प्रशस्ति में विजय सेन की विजयों का उल्लेख मिलता है। तो एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, देवपाड़ा प्रशस्ति लेख किससे संबंधित है? विजय सेन से संबंधित है। देवपाड़ा प्रशस्ति किससे संबंधित है? सेन वंश से संबंधित है। देवपाड़ा प्रशस्ति किससे संबंधित है? बंगाल के सेन वंश से संबंधित है। तो आप अगर इस तरीके से पूरे स्पेक्ट्रम में देखने की कोशिश करेंगे तो एक एक फैक्ट आपको मेमोराइज हो जाएगा और स्पष्ट हो जाएगा और एग्जामिनेशन हॉल में आपसे कम से कम मिस्टेक होने की संभावना होगी। फिर अगर हम देखें तो विजय सेन ने नेपाल की विजय की है और मिथिला को भी उसने पराजित किया था। अब अगर देखें तो विजय सेन ने किसकी स्थापना की थी? विजयपुरी तथा विक्रमपुर की स्थापना की थी। तो विजयपुरी की स्थापना किसने की है? विजय सेन ने की है। और विक्रमपुर की स्थापना किसने की है? ये भी विजय सेन ने की है। लेकिन विक्रमशिला की स्थापना किसने की है? विक्रम विहार की स्थापना किसने की है? ये इसका आंसर नहीं होगा। जब आप विक्रमपुर की बात करेंगे तो वो विजय सेन होगा। और विक्रमशिला महाविहार की या विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की है, ये आप हमें कमेंट के माध्यम से बताइए। और विजय सेन ने कई उपाधियां, बड़ी बड़ी उपाधियां जो है उसने ग्रहण करी, उसने टाइटल अपने लिए स्वीकार किए। उसमें से एक है परम भट्टारक। तो परम भट्टारक उसकी उपाधि थी, किसकी? विजय सेन की। महाराजा धीराज, देखिए ये सारी उपाधियां अगर हम प्राचीन काल में भी देखें तो प्राचीन काल के जो राजा थे या सम्राट थे वो ये उपाधियां ग्रहण करते रहे। हालांकि अगर हम पूर्व मध्यकाल को देखें तो उत्तर भारत जो है एक विकेंद्रित विकेंद्रित है राजनीतिक रूप से, कोई एक केंद्रीय शक्ति नहीं है, कोई एक साम्राज्य नहीं है जो पूरे उत्तर भारत पर नियंत्रण रखता हो। अलग अलग छोटे छोटे राजा हैं जिनका विस्तार एक बड़े भूभाग पर तक रहा है, क्योंकि भारत उस समय भी एक बड़ा विशाल देश था, उसमें बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे देश जो कि भारत से टूट करके अलग हुए 1947 में, वो भी शामिल थे। तो इनका विस्तार काफी व्यापक क्षेत्रों में होता था, लेकिन जिस तरीके की समुद्रगुप्त या गुप्त काल में या मौर्य काल में हमको विशाल साम्राज्य जो स्थापित हुए, उस तरीके का केंद्रीकरण हमको इस काल में नहीं दिखाई देता है। लेकिन इसके बावजूद इस वंश के जो शासक हैं उन्होंने वैसी ही जो है उपाधियां ग्रहण की हैं और विजय सेन ने भी यही किया। उसने परम भट्टारक की उपाधि धारण करी है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण की है, परमेश्वर उपाधि धारण की है, आदिराज वृषभ शंकर और शंकर जैसी भारी भारी उपाधियां ग्रहण की थी। तो आपको ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। फिर विजय सेन शैव मतानुयायी था। शैव मतानुयायी का मतलब शैव धर्म का मानने वाला था। तो ये चीज आपको स्पष्ट होनी चाहिए। पाल राजाओं की अगर बात की जाएगी तो पाल राजाओं में किसको मानते थे? बौद्ध धर्म को मानते थे। पाल राजा किसको मानते थे? बौद्ध धर्म का पालन करते थे। लेकिन विजय सेन की अगर बात की जाए तो वो किसको मानता है? वो शैव मतानुयायी है। अगर हम गुजरात के अनहिलवाड़ के चालुक्यों की बात करें तो वहां पर कुमारपाल एक राजा हुआ था, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, इसको ध्यान रखिए। जैन धर्म के पोषक थे ये लोग। आप इस तरीके से एक एक वीडियो को अगर देखेंगे तो एक एक चीजें आपके लिए क्रिस्टल क्लियर होती चली जाएंगी और आपको याद करना, इस मेमोराइज करना ज्यादा इजी हो जाएगा। और फिर देवपाड़ा में एक शिव मंदिर बनवाया था। किसने बनवाया था? विजय सेन ने बनवाया था। तो देवपाड़ा के शिव मंदिर का निर्माण विजय सेन ने कराया। देवपाड़ा से एक हमें प्रशस्ति पत्र मिला है, वो किसका प्रशस्ति पत्र मिला है वो आपको ध्यान रखना है, वो भी किससे जुड़ा हुआ है? विजय सेन से जुड़ा हुआ है। और इस प्रशस्ति पत्र की रचना किसने की थी? धोई नाम के कवि ने करी थी। तो ये आपको स्पष्ट हो गया होगा। अब इसके बाद विजय सेन के बाद कौन आया? बल्लाल सेन आया। और इसका टाइम पीरियड है ग्यारह सौ उनसठ से ग्यारह सौ उन्यासी या 1159 टू 1179 सीई। तो अब बल्लाल सेन जो विजय सेन की मृत्यु के बाद शासक बना और इसने बंगाल में जो क्या किया, इसके काल की एक बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है कि इसने जाति प्रथा जो थी, कास्ट सिस्टम जो था और कुलीन प्रथा थी, उसको संगठित करने का श्रेय इसको प्राप्त है। यानी इसने चूंकि शैव मतानुयायी था तो इसने जाति प्रथा को भी संगठित किया और कुलीन प्रथा को भी संगठित किया। और बल्लाल सेन ने एक सामाजिक आंदोलन चलाया। इस सामाजिक आंदोलन का जो नाम है वो कुलीनवाद के नाम से प्रसिद्ध है। निश्चित है ये बल्लाल सेन से जुड़ा हुआ है। फिर बल्लाल सेन ने एक पुस्तक की रचना की, उसका नाम है दान सागर, और ये परीक्षा में पूछा गया है, पीवाईक्यू का ये पार्ट है। तो ये प्रश्न पूछा गया कि दान सागर की रचना किसने की थी या किस सेन वंशी शासक ने की है, तो बल्लाल सेन ने की है। दान सागर बल्लाल सेन ने की है। इसने एक और भी रचना ग्रंथ की, की थी जिसका नाम है अद्भुत सागर। अद्भुत सागर और दान सागर ये दोनों पुस्तकें किससे जुड़ी हुई हैं? बल्लाल सेन से जुड़ी हुई हैं। लेकिन यहाँ ये ध्यान रखना है कि दान सागर के बाद जब उसने अद्भुत सागर की रचना की तो वो उसको पूर्ण नहीं कर पाया और इस काम को पूरा किया उसके पुत्र लक्ष्मण सेन ने। किसने किया था? लक्ष्मण सेन ने किया और उसने अद्भुत सागर ग्रंथ की रचना को पूरा किया था। तो अद्भुत सागर को प्रारंभ किया किसने किया था? बल्लाल सेन ने किया था, जिसने दान सागर की रचना की थी। और इसी बल्लाल सेन ने अद्भुत सागर की रचना को प्रारंभ किया था, जिसे वो पूर्ण नहीं कर पाया, और इस कार्य को पूर्ण किया था लक्ष्मण सेन ने। और लक्ष्मण सेन ने इस ग्रंथ को पूरा करके आप कह सकते हैं कि ये दो शासक इस पुस्तक से जुड़े हुए, तो आपको ध्यान रखना है कि ये प्रश्न कई तरीके से फ्रेम हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल दान सागर की, अद्भुत सागर की रचना बल्लाल सेन, लक्ष्मण सेन, और सी ऑप्शन में दे दे कि ए और बी दोनों और ए और बी दोनों नहीं, डी ऑप्शन में दे दिया। तो आप इस तरीके से भी इसको ध्यान में रख सकते हैं। फिर बल्लाल सेन ने गोडेश्वर और निशंक शंकर की उपाधि धारण की थी। अब बल्लाल सेन, देखिए इससे पहले हमने जब बताया था विजय सेन ने कौन सी उपाधियां ग्रहण की थी, तो विजय सेन ने महाराजा धीराज, परम भट्टारक जैसी उपाधियां धारण की थी, शंकर उपाधि ग्रहण की थी। लेकिन बल्लाल सेन ने कौन सी की है? गोडेश्वर की उपाधि धारण की है। निशंक शंकर की उपाधि किसने धारण की है? बल्लाल सेन ने की है। और इसके साथ साथ इसने परम भट्टारक, महाराजा धीराज, परमेश्वर, ये सब विजय सेन ने भी की थी। परम महेश्वर, ये उपाधियां भी इसने धारण की हैं। तो इन उपाधियों पर भी नजर रखिएगा, उपाधियों से जुड़े हुए प्रश्न बन जाते हैं। और ये बल्लाल सेन भी जो है अपने पिता विजय सेन के ही समान शैव धर्म का अनुयायी था और कन्नौज से कई ब्राह्मण कुलों को इसने बुलाया और बंगाल में बसाया। तो कन्नौज से ब्राह्मणों को बुलाकर बंगाल में बसाने वाला शासक कौन था? बल्लाल सेन था। कौन था? बल्लाल सेन था। बल्लाल सेन ने कन्नौज से ब्राह्मण परिवारों को या ब्राह्मण कुलों को बुलाया और उन्हें बंगाल में बसाया। यह कार्य किया था किसने? बल्लाल सेन ने। अब आपको बल्लाल सेन के बाद जैसे कि हमने बताया उसका उत्तराधिकारी कौन हुआ? लक्ष्मण सेन हुआ। और इसका पीरियड है 1179 टू 1205। और चूंकि लक्ष्मण सेन ने अद्भुत सागर को पूरा किया है, फिर ये भी एक प्रतापी राजा हुआ है। और बंगाल की जो प्राचीन राजधानी थी गौड़, उसके ही निकट इसने एक नई राजधानी बनाई। क्या बनाई? लक्ष्मणवती, जिसे कि लखनौती के नाम से प्रसिद्धि प्राप्त हुई। अब आप देखें कि अभी तक बंगाल की राजधानी गौड़ चली आ रही है, लेकिन अब लक्ष्मण सेन क्या करता है, राजधानी को परिवर्तित कर देता है और वो राज, नई राजधानी बनाता है लक्ष्मणवती। और ये लक्ष्मणवती जो है वो लखनौती के नाम से तुर्क मुगल काल में प्रसिद्ध हुआ। तो एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और साथ ही साथ इसने लक्ष्मण सेन ने लक्ष्मण संवत भी चलाया। तो किस बंगाल बंगाल के किस शासक ने एक संवत चलाया था, ये प्रश्न भी पूछा हुआ है। तो लक्ष्मण सेन ने जो है लक्ष्मण संवत चलाया था और अथवा सेन संवत का प्रचलन किया था। ये दोनों ही चीज एक ही है, आप इसको ध्यान रखेंगे। फिर 1202 ईस्वी में मोहम्मद बख्तियार खिलजी, ये एक तुर्क आक्रमणकारी था और इसने राजधानी लखनौती पर आक्रमण किया। लखनौती का तात्पर्य क्या है? लक्ष्मणवती, यानी लक्ष्मणवती पर आक्रमण किया और उस पर अधिकार कर लिया। इस तरीके से बंगाल का जो सेन राजवंश था उसका अंत हो गया। और लक्ष्मण सेन की जो राज्यसभा थी उसमें गीत गोविंद बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है, का लेखक कौन है? जयदेव। वनडे एग्जामिनेशन हो, RAILWAY का हो, SSC हो, कोई भी PCS का एग्जामिनेशन हो, RO ARO, हर एग्जाम में आपको गीत गोविंद से जुड़ा हुआ एक प्रश्न मिल जाएगा। और इसकी रचना किसने की थी? जयदेव ने की थी। गीत गोविंद की रचना किसने की थी? जयदेव ने की थी। और पवन दूत का लेखक धोई है। धोई ने किस ग्रंथ की रचना की थी? पवन दूत की की थी। और धोई ने एक प्रशस्ति पत्र लिखा है जिसका नाम है देवपाड़ा प्रशस्ति। और उस देवपाड़ा प्रशस्ति में जैसा कि अभी मैंने पहले बताया विजय सेन की विजयों का उल्लेख है। और फिर ब्राह्मण सर्वस्व के रचयिता हलायुध आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय है। हलायुध ने किस ग्रंथ की रचना की है? ब्राह्मण सर्वस्व। ब्राह्मण सर्वस्व का रचयिता कौन है? हलायुध। हलायुध ने ब्राह्मण सर्वस्व की रचना की है। गीत गोविंद की रचना किसने की है? जयदेव ने की है। धोई ने किसकी रचना की है? पवनदूत की की है। धोवी ने विजयवाड़ा प्रशस्ति लिखी है। और हलायुध ने किसकी रचना की है? ब्राह्मण सर्वस्व की है। तो अब ये सारे फैक्ट आपको मेमोराइज हो गए होंगे। और हलायुध ही जो था लक्ष्मण सेन का प्रधान न्यायाधीश था, मुख्यमंत्री था। और लक्ष्मण सेन ने गहड़वाल शासक जयचंद को पराजित किया था। एक पॉइंट ये भी है कि लक्ष्य यानी गहड़वाल शासक जयचंद निम्नलिखित में से किस बंगाल शा, बंगाल के शासक से पराजित हुआ था? तो लक्ष्मण सेन ने, ये प्रश्न भी आया हुआ है, जहां तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूं, ये प्रश्न भी आया हुआ है। और जयचंद को जो है पराजित किया था लक्ष्मण सेन ने। और जयचंद किस वंश का शासक था? गहड़वाल का था। और उन्नीस सौ ग्यारह सौ चौरानवे में जयचंद को पराजय का सामना करना पड़ा था चंदावर के युद्ध में। फिर परम भागवत की भी उसने उपाधि धारण की, जैसा कि लेखों में कहा गया है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि शैव मत के विपरीत वैष्णव मत ग्रहण कर लिया। विजय सेन शैव धर्म को मानने वाला था, उसका पुत्र जो बल्लाल सेन था वो भी जो है शैव मत को मानने वाला था। लेकिन बल्लाल सेन का पुत्र लक्ष्मण सेन जिसने अद्भुत सागर की रचना को पूर्ण किया, उसने वैष्णव मत को ग्रहण कर लिया और शैव मत को छोड़ दिया। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कंफ्यूजिंग पॉइंट है, इसको आप ध्यान में दीजिएगा। ये स्टेटमेंट में प्रश्न बन सकता है कि बंगाल के सेन वंशी शासक शैव धर्म के मतानुयायी थे। लक्ष्मण सेन एक शैव शिव का महान भक्त था। तो अगर ये प्रश्न आ गया तो स्टेटमेंट भी इसमें गलत हो जाएगा, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये शैव शिव का शैव मत का अनुयायी नहीं था, बल्कि वैष्णव मत का अनुयायी था। और इस तथ्य की पुष्टि भी होती है, किससे होती है? लेखों का प्रारंभ जो हुआ है लक्ष्मण सेन के, वो नारायण या विष्णु की स्तुति से होता है। तो आप इसकी पुष्टि भी कर सकते हैं, ये कथन कारण के प्रश्न में भी बन सकता है। तो ध्यान रखना है कि नारायण विष्णु की स्तुति से किसके लेखों का प्रारंभ हुआ है? लक्ष्मण सेन के लेखों का हुआ है। इससे ये पता लगता है कि लक्ष्मण सेन ने अपने पूर्वजों के मत या धर्म शैव मत को छोड़ करके वैष्णव मत को जो है ग्रहण कर लिया था। फिर आप शाही वंश आ गया, इस पर हम आगे नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आप अपने सुझाव देना चाहें तो दे सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you so much.